बात योग गुरु Ramdev की। Patanjali Ayurveda द्वारा अपनी दवाओं के लिए भ्रामक दावों को लेकर योग गुरु Ramdev और Patanjali Ayurveda के एम डी acharya balkrishna को सुप्रीम कोर्ट के सामने पेश होना है। सुनवाई से पहले मंगलवार को ही योग गुरु Ramdev और acharya balkrishna ने हलफनामा दायर कर बिना शर्त माफी मांग ली है। अपने नए हलफनामे में सुप्रीम कोर्ट को भरोसा दिलाया है कि उनके द्वारा अब कोई प्रेस वार्ता या सार्वजनिक बयान नहीं दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के आदेश का पूरी तरह से पालन किया जाएगा। भविष्य में इस प्रकार के विज्ञापन जारी नहीं किए जाएंगे। पिछली सुनवाई के दौरान अदालत में पेश हुए baba ramdev और acharya balkrishna को सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाते हुए उनके माफीनामे को अस्वीकार कर दिया था। सीधे हम रुख करेंगे, हमारे संवाददाता मुकेश हमारे साथ जुड़ गए हैं इस खबर पर विस्तार से जानकारी देने के लिए। बिना शर्त माफी मांग ली है और अब निगाहें सुप्रीम कोर्ट पर टिकी हैं। अगर पिछली सुनवाई को देखें, बाबा को कड़ी फटकार मुकेश लगी थी, आज कितने बजे से इस मामले पर सुनवाई होगी?
देखिए, baba ramdev और acharya balkrishna जो कि Patanjali Ayurveda के एम डी हैं, दोनों लोग सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं और अब से कुछ देर बाद इस पूरे मामले पर सुनवाई होने वाली है। हालांकि baba ramdev और acharya balkrishna की ओर से एक हलफनामा इस सुनवाई के पहले दायर किया गया है, जिसमें दोनों ने बिना शर्त के माफ़ी मांगी और कहा है कि भविष्य में ऐसी गलती दोबारा नहीं होगी, कोई भी भ्रामक ऐड नहीं दिया जाएगा। ये उन्होंने अपने इस हलफनामे में लिखा हुआ है। लेकिन अब से कुछ देर बाद सुनवाई होगी और इस मामले में जो आयुष मंत्रालय है उसने भी अपना हलफनामा, अपना एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दिया है। हलफनामे में कहा गया है कि baba ramdev ने जब कोरोना के समय कोरोनिल जो दवा थी वो लॉन्च की थी, उस समय उनको आगाह किया गया था, उनसे कहा गया था कि इस दवा का प्रचार प्रसार ना करें जब तक इस दवा का परीक्षण ना हो जाए। लेकिन इसके बावजूद भी baba ramdev ने उस दवा को बेचा। तो इसको लेकर जो आयुष मंत्रालय है उसने एक हलफनामा सुप्रीम कोर्ट में दायर किया है। पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि baba ramdev के खिलाफ अवमानना की कार्रवाई की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के उस सुनवाई के दौरान baba ramdev और acharya balkrishna ने कोर्ट के अंदर हाथ जोड़कर कोर्ट से माफी मांगी थी और उस समय सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार और उत्तराखंड सरकार को कड़ी फटकार लगाई थी कि आखिर वो कैसे आंख बंद करके बैठे हुए हैं।
जी
baba ramdev को भी फटकार लगाई गई थी कि आखिर आपने कैसे जो गलत हलफनामा है, झूठी झूठा हलफनामा है, वो कोर्ट में दायर किया है, इसको लेकर भी फटकार लगाई थी। दरअसल इक्कीस नवंबर दो हज़ार तेईस को जो सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया था, जिसमें कहा था कि baba ramdev भ्रामक विज्ञापन ना निकालें, उन पर रोक लगाएं और साथ में इस तरह की कोई भी प्रेस कॉन्फ्रेंस ना करें। लेकिन इसके अगले ही दिन baba ramdev ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और कुछ दवाएं लॉन्च लॉन्च की। इसके बाद जो I M A है, इंडियन मेडिकल एसोसिएशन, वो सुप्रीम कोर्ट चला गया था। उसने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बावजूद भी baba ramdev जो है वो भ्रामक विज्ञापन निकाल रहे हैं अपनी दवाओं को लेकर, और उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और एक अखबार में एक पन्ने का विज्ञापन दिया है, जिसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उनको नोटिस जारी किया था। लेकिन नोटिस जारी होने के बाद भी वो सुप्रीम कोर्ट में पेश नहीं हुए। उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि क्यों ना उनके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई की जाए और baba ramdev और acharya balkrishna को फिजिकल तौर पर कोर्ट में पेश होने के लिए कहा था। तो पिछली बार दोनों कोर्ट में पेश हुए थे और तब सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि वो इतना उदार नहीं है कि baba ramdev को माफ़ कर दे।
जी
तो कुल मिलाकर आज की सुनवाई काफ़ी अहम होने वाली है। क्या कोर्ट कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई करेगा और baba ramdev की मुश्किलें बढ़ेगी, या फिर उनका जो हलफनामा है उन्होंने आ, आ, बिना शर्त के माफ़ी मांग ली है, क्या उस हलफनामे को स्वीकार करेगा, ये देखने वाली बात होगी।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका मुकेश, पूरी खबर पर तमाम जानकारी देने के लिए। आप नजर बनाए रखें सुप्रीम कोर्ट की कार्यवाही पर, जैसे ही अपडेट होगा हम आपके पास फिर से आएंगे और जानकारी देने के लिए। फिलहाल शुक्रिया आपका।